हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका channel share Bazaar with Ayush. And friends, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Sigachi इंडस्ट्रीज आईपीओ की listing day strategy के बारे में। जैसा कि आप सबको पता ही है कि 15 नवंबर को यह आईपीओ मार्केट के अंदर लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा एनएसई बीएसई पे। तो जिन जिनको अलॉटमेंट मिला है वो कितने रुपए का यहाँ पे प्रॉफिट एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, एंड क्या आपको आईपीओ को होल्ड करना है अगर आपको मिला है तो क्या करना है, यहाँ पे क्या strategy बना के चलनी है, ओवरऑल प्रॉफिट का फिगर क्या रह सकता है, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा। और ये वीडियो उन लोगों के लिए भी खास होने वाला है जिनको आईपीओ नहीं मिला है। क्या यहाँ पे आपको आईपीओ के अंदर खरीदारी करनी है, जो स्टॉक यहाँ पे मिलेगा उसमें खरीदारी करनी है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके एंड चैनल को सब्सक्राइब करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड, सबसे पहले Sigachi इंडस्ट्रीज़ की कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में आप समझ लीजिए, यानी आपको कितने रुपए का एक शेयर मिलता हुआ देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा, जो एक शेयर आपको मिलेगा वो वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ का मिलेगा। काफ़ी लोगों के मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि सर प्राइस बैंड तो वन सिक्सटी वन से वन सिक्सटी थ्री का था, तो क्या हमको यहाँ पे वन सिक्सटी थ्री का शेयर क्यों मिलेगा, हमको वन सिक्सटी वन का क्यों नहीं मिल सकता। तो फ्रेंड्स एक बात आप याद रखिएगा, अगर कोई भी आईपीओ ओवर सब्सक्राइब होता है तो जो प्राइस बैंड होता है वो शिफ्ट हो जाता है अपर प्राइस बैंड पे, यानी वन सिक्सटी वन रुपीज़ है लोअर प्राइस बैंड, one sixty three rupees है अपर प्राइस बैंड। तो फ्रेंड जब भी कोई आईपीओ ओवर सब्सक्राइब होगा तो वो जो आपको आईपीओ है वो अपर प्राइस बैंड के तहत मिलेगा, यानी वन सिक्सटी वन रुपये पे ना मिलके आपको वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ पे वो आईपीओ मिलता हुआ देखने को मिलेगा। होप सो ये बात आपको समझ में आई होगी। अब जो फेस वैल्यू है वो देखिए कंपनी ने दस रुपये ही रख रखी है, इसका मतलब अभी तक स्टॉक के साथ कोई छेड़छाड़ पहले नहीं की गई है। इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा। काफ़ी कंपनीज अभी अगर आप देखेंगे आईपीओज ला रही है तो वो फेस वैल्यू एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये का ला रही है, लेकिन Sigachi में एक अच्छी बात क्या है, जो फेस वैल्यू है वो दस रुपये है। इसका मतलब फेस वैल्यू से कोई भी छेड़छाड़ नहीं की गई है। यानी इंपॉर्टेंट क्यों है, because यहाँ से अगर आप देखेंगे कंपनी आगे स्प्लिट व्प्लिट अनाउंस करती है तो इसमें ईजी रहेगा। तो ये बात तो आपको समझ में आ गई कि आपको जो एक शेयर मिलेगा वो वन सिक्सटी रुपीज़ का मिलेगा। अब कितने शेयर्स मिलेंगे ओवरऑल? ओवरऑल दोस्तों आपको जो शेयर मिलेंगे वो है नाइन्टी, यानी वन सिक्सटी थ्री के भाव पे आपको ओवरऑल नाइन्टी शेयर्स मिलते हुए देखने को मिले हैं। ये बात आप सबको समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं यहाँ पे listing day पे, यानी कितने पे लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। तो इसके लिए ग्रे मार्केट का जानना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स अभी ग्रे मार्केट क्या चल रही है, चलिए ये देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स जो आज ग्रे मार्केट निकल के आया है थर्टीन नवंबर का साढ़े पाँच बजे तक का जो लेटेस्ट अपडेट है उसके अकॉर्डिंग आपको दो सौ बीस रुपये मिल रहे हैं एक शेयर के ऊपर। यानी जो ग्रे मार्केट चल रहा है वो इस आईपीओ का चल रहा है करीबन टू ट्वेंटी रुपीज़, एंड जो प्राइस बैंड रखा गया है वो रखा गया है वन सिक्सटी थ्री रुपीज़। तो इसका मतलब क्या हुआ, वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ का शेयर दो सौ बीस रुपये दोस्तों ग्रे मार्केट चल रहा है, यानी अराउंड जो ये आईपीओ लिस्ट होगा वो होगा three hundred and eighty three rupees. ये बात आपको समझ में आ गई? 383 रुपीज़ के आसपास फ्रेंड्स अकॉर्डिंग टू आज का ग्रे मार्केट ये लिस्ट आपको होता हुआ देखने को मिल सकता है, लेकिन कहानी ऐसी नहीं होगी। अभी फ्रेंड्स आपको याद होगा नाइका का आईपीओ आता हुआ देखने को मिला था एंड उसके अंदर जो ग्रे मार्केट चल रहा था वो करीबन 60% से 65% के आसपास का गेन दिखा रहा था कि इसके आसपास आपको यहाँ पे ओवरऑल प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन हुआ कितना, इससे ज़्यादा हुआ। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों आपने नोटिस करी होगी अभी कि जो ग्रे मार्केट चलता है उससे ज़्यादा ऊपर देखिए आईपीओस खुलते हुए देखने को मिल रहे हैं एंड जो बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिखाए हैं या फिर जिनके अंदर आपको एक तगड़ा सब्सक्रिप्शन आता हुआ देखने को मिला है वो आईपीओस बहुत बढ़िया तरीके से दोस्तों आपको ओपन होते हुए देखने को मिले। यानी अगर आप एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि आपको दो सौ बीस रुपये का फ़ायदा होगा तो मुझे लगता है कि दो सौ बीस रुपये को बढ़ा के आप करीबन दो सौ पचास रुपये प्रति शेयर कर सकते हैं। दो सौ बीस रुपये के मुताबिक आपको करीबन nineteen thousand and nine eighty के आसपास का फ़ायदा है। यानी ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो ओवरऑल आपको यहाँ पे बीस हज़ार रुपये के आसपास का फ़ायदा होता हुआ देखने को मिल सकता है। सो इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों जो आपको देखने को मिलेगी कि उन्नीस हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये का जो फ़ायदा है मुझे नहीं लगता कि इससे कम मिलेगा, इससे तो बहुत ज़्यादा ही मिलेगा। एंड अगर आप एक्सपेक्टेशंस आपकी बीस हज़ार रुपये के ऊपर की मान के चले तो कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, कोई गलत बात नहीं होगी। बिकॉज फ्रेंड्स लास्ट टाइम अगर आप देखेंगे तो जो ग्रे मार्केट्स थी उनसे ज़्यादा आपको यहाँ पे आईपीओज ऊपर खुलते हुए देखने को मिल रहे थे। एंड मुझे अभी भी लगता है कि जो Sigachi इंडस्ट्रीज आईपीओ है वो लिस्ट होगा अराउंड 400 से लगाकर 430 रुपीज़ के आसपास, यानी 400 से 430 रुपये के आसपास फ्रेंड्स आपको ये लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। एंड मुझे लगता है कि जो लिस्टिंग होगी वो डेफिनेटली फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रह सकती है। एंड डेफिनेटली गिने चुने लोगों को ही देखिए आईपीओ मिला है बिकॉज काफ़ी ज़्यादा छोटा आईपीओ था। एंड इसके कारण अगर आप देखेंगे तो आईपीओ मिलने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलती है। बट अगर आपको मिल जाता है तो आपको मिला है तो डेफिनेटली फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक बढ़िया फ़ायदा तो होगा ही होगा, वो तो अनडाउटेड चीज़ है। और काफ़ी अब एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा आप सबके माइंड में जिनको आईपीओ मिला है कि हमारे डीमैट में कब आएंगे शेयर्स। ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर हमारे डीमैट में कब शेयर्स आते हुए देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड डीमैट के अंदर आज आज आने चाहिए शेयर्स, यानी जो क्रेडिट की डेट है वो फोर्टीन्थ है, माफ़ कीजिएगा थर्टीन्थ है। एंड ऑलमोस्ट देखिए यहाँ पे आ जाना चाहिए थर्टीन से फोर्टीन बेसिकली देखिए इस दिन आ जाएगा। बट अगर इन दिन भी नहीं आता, यानी आप मान के चलिए आपको तेरह तारीख को भी आज यानी सैटरडे को भी नहीं आए, फोर्टीन यानी कल भी नहीं आए, संडे को भी नहीं आए, तो फ्रेंड्स चिंता मत करिएगा, मंडे को सवा नौ से पहले यानी नाइन फिफ्टीन से पहले आपको होपफुली देखिए जो आपके शेयर्स है वो आपके डीमैट में आ जाएंगे एंड हंड्रेड एंड टेन परसेंट आ ही जाएंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। जिनको भी आईपीओ लगा है आप चिंता मत करिए शेयर्स का, नौ पंद्रह से पहले आपके शेयर्स आपको आते हुए देखने को मिलेंगे। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि रिफंड, अगर हमें आईपीओ नहीं मिला है तो हमारा रिफंड कब तक आएगा? तो फ्रेंड जो रिफंड की डेट है वो आ, उसके अगले दिन ही होती है अलॉटमेंट के। तो अगर अभी तक आपको अलॉटमेंट नहीं आया है तो जो आपने आईपीओ लगाया यानी जो मैंडेट किया है उसका जो एक्सपायरी डेट है तब तक हो जाए तो हो हंड्रेड एंड टेन परसेंट देखिए उस दिन तो आ ही जाएगा, लेकिन उससे पहले भी आप चाहे तो बैंक्स में जाके बात कर सकते हैं, जिस भी बैंक अकाउंट से आपने लगाया है बैंक, तो वहाँ जाके बात करिए। वहाँ से वो हो सकता है कि देखिए आपके जो मैंडेट है उसको वो वापस से डिक्लाइन कर दे, यानी आपके मैंडेट को देखिए रिवोक कर दे, तो वो आपका वापस से पैसा आ जाएगा। बट बेसिकली जो रिफंड की डेट होती है वो उसके अगले दिन की होती है अलॉटमेंट की, तो आपका पैसा ज़रूर आ गया होगा। अगर नहीं आया तो डेफिनेटली बैंक को आपको कॉन्टैक्ट करना चाहिए। तो ये सब तो बात हो गई फ्रेंड्स की लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी अराउंड यहाँ पे 400 से 430 रुपये के आसपास। बट अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है कि वो क्या करे जिनको अलॉटमेंट नहीं लगा है, क्या शेयर में बाय कर सकते हैं अभी? तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि यहाँ पे डेफिनेटली चांसेस बन सकते हैं Sigachi को बाय करने के, बिकॉज कंपनी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आपको देखने को मिलेगी। एंड अभी याद होगा आपको एक पारस डिफेंस करके आईपीओ आया था, एंड उसके बाद से अगर आप देखेंगे तो एक जो तेज़ी दिखाई, देखिए बहुत आपको समझ के हमेशा काम करना चाहिए। अब हुआ क्या, देखिए पारस के अंदर वो अचानक से तेज़ी तो दिखाई, फिर सर्किट पर सर्किट, सर्किट पर सर्किट आपको लगाता हुआ देखने को मिल गया। लेकिन अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हो रही है अभी, अभी आपको देखने को मिलेगा उसके अंदर यहाँ पे थोड़ी बहुत गिरावट भी हुई एंड थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन भी हुआ। ओवरऑल देखिए कंपनी के कल ही नंबर्स निकल के आए थे, बेहतरीन नंबर्स निकल के आए। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है फ्रेंड्स, ट्रैप नहीं होना है। हाँ, अगर देखिए स्टॉक आपको ये तीन सौ अस्सी रुपये के आसपास मिले, चार सौ रुपये के आसपास मिले, तो मुझे लगता है कि हाँ वन टाइम आप बाय कर सकते हैं, डेफिनेटली रिस्क उसमें भी रहेगा। बट यहाँ से एक चांसेस बन सकते हैं कि हाँ वहाँ से स्टॉक थोड़ा बहुत तेज़ी कर जाए एंड फोर फिफ्टी से फाइव हंड्रेड रुपीज़ के आसपास चले जाए, कोई बड़ी बात नहीं होगी। लेकिन हाँ अगर यहाँ पे आपको लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना है तो डेफिनेटली वेट करिए, बिकॉज जब कंपनी के नंबर्स निकल के आए तब आपको यहाँ पे बाय करना चाहिए स्टॉक को। एंड अभी थोड़ा बहुत दोस्तों स्टॉक महंगा है, तो वो भी देखिए एक सबसे बड़ा कारण है कि देखिए अगर स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आती है तो उसको कोई गलत नहीं ठहरा सकता है, बिकॉज अगर एक आईपीओ ने बढ़िया आपको कमा के दिया है तो देखिए उसके प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस हमेशा बनेंगे। एंड वो प्रॉफिट बुकिंग अब पता नहीं कि देखिए एक हफ्ते में हो, उसके अगले दिन से हो या फिर एक महीने बाद हो, तो ये चीज़ आप समझ के चलनी है। अदरवाइज अपने रिस्क पर डेफिनेटली स्टॉक को आप पिक कर सकते हैं। फाइव हंड्रेड रुपीज़ देखिए मेरा फाइनल टारगेट होगा जो मुझे लगता है कि आना चाहिए, बट देखना होगा किस तरह से लिस्ट होता है। बट लिस्टिंग में तो डेफिनेटली जिनके भी लगा है आपको ओवरऑल मुझे लगता है कि बीस हज़ार रुपये का फ़ायदा होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया तो यार लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े हो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.